हेलो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे कारोबार करते हुए bliss gvs pharma limited के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 75.10 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग हमें 2.74% जो है ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ स्टॉक दिखाई दे रहा है। देखिए दोस्तों, ओवरऑल सेक्टर में मतलब कि अगर pharma सेक्टर अगर आप देखेंगे तो हमें जो है अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है, लेकिन बाकी का जो सेक्टर अगर हम देखते हैं जैसे कि ऑटो सेक्टर है, एफएमसीजी सेक्टर है, बाकी के सारे सेक्टर में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। उसकी वजह है कोविड का फियर जो है फिर से आता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। यूएस जो है, यूएस का मार्केट जो है गिरता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इसके चलते हमारा इंडियन मार्केट में भी जो है हमें गिरावट देखने को मिल रही है। स्टॉक का 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 119 है और इसका 52 वीक लो 66.10 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने एंजल वन में लॉगिन कर लिया है। टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम में जो है चार्ट को सेट कर लिया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है स्टॉक में बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो है बन चुका है 68 से लेके 71 तक का, क्योंकि स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पर आने के बाद यहीं से हमें जो है ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका है। अभी एग्जैक्टली स्टॉक जो है अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, इसी लेवल पर आने के बाद में, इसी सपोर्ट लेवल पर आने के बाद में अगेन यहीं से सपोर्ट लेके हमें जो है आज के दिन में जो है ऑलमोस्ट ढाई परसेंट से भी ज़्यादा तेजी देखने को मिल रही है। अगर ऐसे ही चलते रहा तो जल्दी हमें इसमें और भी अच्छे ऊपर के लेवल अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो 68 के नीचे का एसएल रख के ही आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करें। इसके चलते जल्द ही हमें इसमें जो है अच्छे लेवल ऊपर के देखने को मिल सकते हैं। इन केस अगर से 68 का लेवल जो है नीचे की ओर ब्रेक हो जाता है तो हमें जो है इसमें से एग्जिट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जो है हमें फर्दर इसमें गिरावट कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। और यहाँ पे एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे <clears throat> बात करेंगे तो यहाँ पे जो है हमें एक बुलिश क्रॉसओवर दिखाई दे रहा है, जो कि मजबूती के सिग्नल देता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इसके चलते जल्दी हमें और भी अच्छे ऊपर के लेवल अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चेक करते हैं इसका ओवरव्यू और इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करेंगे तो इसकी जो है करंट प्राइस जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है, जो कि हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। आरओई वर्सेस एफडी रेट की बात करेंगे तो बैंक एफडी रेट से भी अच्छे रिटर्न हमें स्टॉक में जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं। डिविडेंड उतना अट्रैक्टिव नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग यहाँ पे शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म और या फिर स्विंग ट्रेड के लिए प्लान करते हो तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री प्लान करनी है। और एक एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो good time to consider stock is not in overbought zone, मतलब आप यहाँ से एंट्री बना सकते हो क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड।
2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की जो है 2019, 20 और 21 में जो है हमें यहाँ पे गिरावट कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे चुकी थी, लेकिन 22 में जो है हमारा इसमें रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिली, लेकिन प्रॉफिट में जो है हमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे एंजल वन मोबाइल एप्लीकेशन में, वहां से मैं आपको बताऊंगा इसमें बाय सेल कैसे करते हैं। दोस्तों अब हम आ चुके हैं हमारे एंजल वन मोबाइल एप्लीकेशन में। सिंपली हमें यहाँ से वॉच लिस्ट में आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पे वॉच लिस्ट में आ जाओगे, सर्च बॉक्स में आपको कंपनी का नाम सर्च करना है। जैसे कि हमें जो है कंपनी का नाम यहाँ पे टाइप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करोगे, यहाँ पे जो है आपको कंपनी का नाम दिखाई देने लगेगा। सिंपली हम इस पर एक बार टैप करेंगे। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको एन एस सी और बी एस सी के दो ऑप्शन दिखाई देंगे, तो हम जो है एन एस सी का सिलेक्ट कर लेंगे, तो हमारे यहाँ पे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे जो है आप इसको टैप करना है। यहाँ पे आपके सामने जो है इसका चार्ट भी देखने का ऑप्शन दिया है इन्होंने। आप यहाँ पे चार्ट पे जस्ट एक बार टैप करके इसका चार्ट भी देख सकते हो। जैसे हमने जस्ट एनालिसिस किया है इसका वेब वर्जन में, वैसे ही सेम टू सेम कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। तो इस पर सिंपली जो है यहाँ पे टैप करके आपको जो है यहाँ पे बाय पे टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे बाय पे टच करोगे तो यहाँ पे जो है आपको क्वांटिटी सिलेक्ट करना है। जैसे आपको हंड्रेड क्वान्टिटी चाहिए तो आप हंड्रेड क्वान्टिटी सिलेक्ट करके जो है अपना ऑर्डर बाय साइड में पंच कर सकते हो। देखिए दोस्तों, ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।